Hi, my name is Gaurav Sharma, welcome to MGC. बच्चों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक आपकी बुक के बहुत ही आसान चैप्टर आर एनवायरनमेंट में से एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन के बारे में। देखिए, कुल मिला के इस चैप्टर की अगर मैं बात करूँ ना, तो एग्जाम में पूछे जाने वाले जो कॉन्सेप्ट्स हैं, एक है आपका food chain, जिसके ऊपर लगभग हर साल मानिए कि सवाल पूछ लिया जाता है, और उसमें भी जो अगर मैं देखूँ तो एक मैं क्वेश्चन बताऊँगा उसमें आपको किसी अदर ट्यूटोरियल में। और दूसरा जो कॉन्सेप्ट बनता है यहाँ पे वो बनता है बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन का, राइट। ये दो कॉन्सेप्ट इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं कि अगर आप पिछले पी वाई क्यूज़ देखोगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखोगे, तो लगभग आपको हर साल इसमें से या food chain या ट्रॉफिक लेवल वाले क्वेश्चन जो हैं वो लगभग देखने को मिलेंगे। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए इस बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन को समझते हैं। और सवाल सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट कि सवाल आपके बोर्ड में कैसा पूछा जा सकता है इस बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन से, वो मैं आपको इस कॉन्सेप्ट के बाद बताऊंगा। तो वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उम्मीद करूंगा कि आपके दो या तीन नंबर जो भी इस चैप्टर में से इस कॉन्सेप्ट से बन सकते हैं वो आज आप लेके जाएं। सो बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन का मतलब है कि जब आप food chain पढ़ते हो बच्चों, मानो कि ये कोई एक food chain है जहाँ पे आप बात करते हो कि कोई ग्रीन प्लांट्स हैं, ठीक है, या <clears throat> चलिए प्रोड्यूसर बोल लो या प्लांट बोल लो, एक ही बात है। यहाँ कोई प्लांट्स हैं और प्लांट्स को जो है सिंपल खा गया कोई इंसेक्ट खा गया, ठीक है, और इस इंसेक्ट को खा गया कोई फ्रॉग, इस इंसेक्ट को खा गया कोई फ्रॉग, और इस फ्रॉग को जो था वो स्नेक ले गया, ठीक है, और इस स्नेक को कौन खा गया, इस स्नेक को खा गया ह्यूमन, ठीक है, इस स्नेक को खा गया ह्यूमन, राइट। सो <clears throat> तो प्लांट जो है, प्लांट अब प्रोड्यूसर है। अब प्लांट की बॉडी के अंदर बहुत सारी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ हुई होंगी बच्चों, प्लांट्स की बॉडी के अंदर बहुत सारी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ हुई होंगी। आप लोगों ने मेटाबॉलिज्म अगर नहीं जानते तो मेटाबॉलिक का, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ का मतलब होता है कि आप फूड खाते हो, आपके फूड से वेस्ट निकलता है, है ना, आपके फूड से आपको एनर्जी मिलती है, दोनों काम होते हैं ना, तो ये मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ होती है। आपके फूड के ऊपर केमिकल सब्सटेंसेस एक्ट करते हैं, एंजाइम्स आप लोगों ने पढ़े थे लाइफ प्रोसेस में, वो एक्ट करते हैं। तो कैटाबॉलिक और एनाबॉलिक रिएक्शंस चलती हैं बच्चों, राइट राइट। और आसान शब्दों में मतलब वेस्ट निकल रहा है और एनर्जी भी बन रही है, दोनों काम हो रहे हैं आपके फूड से, करेक्ट। अब देखो प्लांट की बॉडी में भी तो कुछ वैसे ही हुआ होगा ना, सोलर एनर्जी आई, वेस्ट प्रोडक्ट भी बना, एनर्जी भी बनाई अपनी उसने, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस की, वेस्ट भी निकाले। सेम यही चीज जब ये इंसेक्ट जो है, जब ये इंसेक्ट इस प्लांट को खा गया तो जाहिर सी बात है कि यही मेटाबॉलिक एक्टिविटीज जो है वो इस इंसेक्ट की बॉडी में भी हुई होगी, राइट। तो उसके बाद यही मेटाबॉलिक एक्टिविटीज जो है ये फ्रॉग खा गया इस इंसेक्ट को, इस फ्रॉग की बॉडी के अंदर भी ये मेटाबॉलिक एक्टिविटीज हुई होंगी। भाई इसने इसको खा के एनर्जी ली और इसने भी अपनी बॉडी के अंदर कुछ मेटाबॉलिक एक्टिविटीज से वो वेस्ट बनाए, राइट।
और सेम वही चीज आगे कंटिन्यू रही। सवाल यहाँ पे ये है कि जब ये चीज आप देखते हो तो आपको क्या देखने को मिलता है? आपको देखने को मिलता है कि यहाँ से जो भी इन सभी की बॉडी के जो टॉक्सिक सब्सटेंसेस हैं या फिर इन सभी की बॉडी के जो केमिकल सब्सटेंसेस हैं वो यहाँ एक से दूसरे में, दूसरे से तीसरे में और तीसरे से चौथे में आगे ट्रांसफर होते चले जा रहे हैं। What I said कि जितने भी जो हार्मफुल केमिकल सब्सटेंसेस हैं वो एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल में या एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म की बॉडी में लगातार जाते चले जा रहे हैं, राइट बच्चों यही चीज होती है biological magnification. The accumulation of harmful chemical toxic substances, accumulation of harmful और टॉक्सिक सब्सटेंसेस का डिपॉजिट होना या एक्यूमुलेट होना किसी इस आ, किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर या किसी भी ट्रॉफिक लेवल के अंदर, that is the biological magnification. अगर आप देखें कि इसको खाया इसने और इन दोनों को खाया फ्रॉग में, इन दोनों को खाया किसने, एक तरह से फ्रॉग ने, क्योंकि इसके जो मेटाबॉलिक वेस्ट थे बच्चों वो यहाँ पे भी तो ट्रांसफर हुए ना। ध्यान से सुनना क्या बोला मैंने कि इस प्लांट के जो मेटाबॉलिक वेस्ट थे वो इस इंसेक्ट की बॉडी में थे और इन दोनों के जो थे वो इसकी बॉडी के अंदर थे, राइट। और इन तीनों के जो थे वो स्नेक की बॉडी में थे और जो इन चारों के थे वो ह्यूमन की बॉडी के अंदर थे। सवाल यही पूछते हैं कि सबसे ज्यादा बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन में या सबसे ज्यादा बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन किसकी बॉडी में देखने को मिलेगी, तो हमेशा ध्यान रखिएगा वो होगा ह्यूमन, वो होगा ह्यूमन। ह्यूमन हमेशा ऑक्यूपाई करता है top of the food chain के ऊपर, ठीक है। ऐसा जरूरी नहीं है कि हमेशा वही करेगा, लेकिन ह्यूमन दोनों है, ह्यूमन ओमनी भी है, ह्यूमन कार्नी भी है, ह्यूमन कार्नी भी है, ह्यूमन हर्बीवोर भी है। तो ह्यूमन ओमनी है वो कहीं भी ऑक्यूपाई कर सकता है, लेकिन सबसे ज्यादा बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन जो देखने को मिलेगी वो ह्यूमन के अंदर देखने को मिलेगी। अब दूसरा सवाल, ये तो एक बात क्लियर हुई। अब दूसरा सवाल बच्चों, अगर मैं यहां से हटा दूं, मैं इस ह्यूमन को हटा देता हूं और अब अगर आपसे पूछते हैं कि सबसे ज्यादा बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन किस ऑर्गेनिज्म में देखने को मिलेगी या किस ट्रॉफिक लेवल में देखने को मिलेगी, ह्यूमन तो हमने हटा दिया, तो अब आपके दिमाग में कहीं वो तो नहीं कि यार ह्यूमन ही ऑक्यूपाई करेगा अभी भी, नहीं। अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन आपसे वो अगर इस food chain के अकॉर्डिंगली पूछे तो आपका जवाब क्या होगा, बिल्कुल सही बात, स्नेक आपका जवाब होगा, राइट। तो ये होती है बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन, राइट। इस तरह से क्वेश्चन जो है आपसे इससे पूछे जा सकते हैं और ऑर्गेनिजम्स अलग-अलग पूछ सकते हैं कि कौन कहाँ पे ऑक्यूपाई कर रहा है और उसकी बॉडी में क्या होगा। कुछ भी हो सकता है, यहाँ पे हॉक हो सकता है, आगे हॉक लगा दिया, मान लीजिए यहाँ पे कोई हॉक लगा दिया, तो अब सबसे ज्यादा बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन उसकी बॉडी में हो गई। मान लो छोटी चेन है, प्लांट है, प्लांट को खाया डियर ने, उसको खा गया लायन। अब आपसे पूछ रहे हैं कि सबसे ज्यादा बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन क्या है, तो ऑब्वियस सी बात है लायन होगा, राइट। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। कुछ और वीडियो में कुछ और सवाल आपको देखने को मिलेंगे। कुछ और क्वेश्चंस आप लोगों के लिए लेके आऊँगा कि बोर्ड में किस तरह के सवाल जो हैं अलग अलग कॉन्सेप्ट से अलग अलग चैप्टर से आप लोगों के बनते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.